देखो, जो विम्बलडन टूर्नामेंट हो रहा है टेनिस का, तो ये तुम्हारा एक तो इंग्लैंड में होता है, इतना ज़रूरी है, प्लस कौन से कोर्ट में होता है, ग्रास के में होता है या हार्ड सरफेस में होता है, तो ये बता देना, मुझे भी नहीं पता है। तो इसमें जो सिंगल्स वुमेन है उसमें तुम्हारी ये पहली महिला मार्केटा वॉन्ड्रोसोवा ये जीती हैं। और ये है कहाँ की? ये चेक रिपब्लिक की वुमेन है और चेक रिपब्लिक से थर्ड मतलब तीसरी वुमेन है जो चेक रिपब्लिक से जीती हैं ये, ठीक है। और बाकी के बाद इसमें लिखा है फिफ्थ लेफ्ट हैंडेड वुमेन है, तो ये सब कहानी याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और मेंस का फाइनल कल हो, आज होगा बेसिकली, चूँकि आज अखबार आया है तो ये कल की न्यूज़ है। तो अल्कराज और जोकोविच में होने वाला है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच होगा, इस पर हम ध्यान रखेंगे कल क्या आने वाला है। अगर हम ट्रेड की बात करें तो इंडिया का ट्रेड सबसे ज़्यादा होता है यूएस के साथ, फिर चाइना के साथ, फिर होता है तुम्हारा यूएई के साथ, ठीक है। प्लस रिमिटेंसेस की बात करें तो यूएस से सबसे ज़्यादा रिमिटेंसेस आते हैं, फिर शायद कहीं और से आते हैं, फिर तीसरे नंबर पे ही या दूसरे नंबर पे यूएई से आते हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर, ठीक है। तो अब इंडिया ने और यूएई ने सेट किया है कि हम रुपए और धीरम में ही ट्रेड करेंगे, ठीक है। और यूएई और इंडिया का ट्रेड लगभग लगभग बराबर ही इंपोर्ट करते हैं, बराबर ही एक्सपोर्ट करते हैं, तो लगभग सेम रहता है दोनों का। तो ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है इंडिया के लिए, इससे रुपया हमारा बहुत स्ट्रांग होगा और रुपये की डिमांड इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ेगी, ठीक है। ये चीज़ समझने की है, इसको ध्यान रखना। और मेन और न्यूज़ ये भी है कि यूएई की जो करेंसी है वो धीरम है, ओके। अगर जैसे करेंसी पूछ लेते हैं कभी किसी कंट्री की क्या है, तो currency of UAE is dirham. देखो बरसात का मौसम चल रहा है तो लोगों को डायरिया बहुत हो रहा होगा, ठीक है। तो डायरिया के बारे में कुछ चीज़ें आई हैं ध्यान रखने वाली हैं। Diarrhoea is caused by bacteria, virus and amoeba pathogens, ठीक है। तो ये तीनों से हो सकता है, ठीक है। और जो इसमें जो मेन है वो है एंटा अमीबा स्पीसीज, जिसको ई ई डॉट में लिखते हैं, एंटा अमीबा को ई करके, जैसे आपने सुना होगा ई कोली और हिस्ट, ई हिस्टोलिका, इस तरह की चीज़ें आती हैं। तो साइंटिस्ट ने जो पाया है उसमें पाया है कि ई मोशोविस्की ये एक तरह का एमीबा, ई एमीबा हुआ करता था, <clears throat> एंटामीबा। तो ये पहले पैथोजेनिक नहीं था, मतलब पहले ये डायरिया नहीं करता था लोगों को, अब ये डायरिया लोगों को करने लगा है, ठीक है। So this E मोशोस मोशोवस्की हैज टर्न्ड पैथोजेनिक, ठीक है। पहले घातक नहीं हुआ करता था, अब घातक होने लगा है, ये ध्यान रखने की बात है इसमें बस। और I C M R N I C E D, that means National Institute of Cholera and Enteric Diseases, इसका हेडक्वार्टर्स ये कोलकाता में है, ओके। तो डायरिया से रिलेटेड जितनी भी रिसर्च होती है कोलकाता में होती है, ये ध्यान रखने की है। और अगर ई कोली, ई मोशोविस्की, ई हिस्टोलिका इस तरह की चीज़ें लिखी आ जाएँ तो समझ जाना ये डायरिया हो रहा है इससे सबको।
तो चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ है तो इसके बारे में कई न्यूज़ निकल के आ रही हैं। तो सबसे पहली न्यूज़ है कि इसरो के चेयरमैन कौन है इस समय? तो एस सोमनाथ हैं, ये ध्यान रखना, S Somanath is the chairman of ISRO. तो लैंडर का मैंने बताया था, इसमें तीन मॉड्यूल जाएँगे। एक प्रपल्सन मॉड्यूल है जिसमें एक पेलोड होगा, SHAPE, S H A P E, spectro polarimetry of habitable planet earth. तो ये क्या करेगा, ऊपर स्पेस से चक्कर मारता रहेगा चंद्रमा के और चेक करेगा अर्थ में क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। तो ये तो प्रपल्सन मॉड्यूल है। दूसरा है इसमें लैंडर मॉड्यूल। तो इसमें लैंडर का नाम रखा है विक्रम लैंडर है। इसमें चार पेलोड हैं, जिसमें पहला है CHASTE, C H A S T E, तो ये थर्मल मेजर थर्मल मेजरिंग करेगा कि क्या थर्मल प्रॉपर्टीज हैं चंद्रमा की। एक है Rambha, R A M B H A, तो ये प्लाज्मा डेंसिटी को मेजर करेगा। एक है ILSA, I L S A, ये सीस्मिक एक्टिविटी को कि भूकंप वगैरह कितने आते हैं मून पे, है ना, इसको मेजर करेगा। एक है L R A, laser retro reflector array, तो ये मून की डायनामिक्स को चेक करेगा। तो ये चार पेलोड्स तो तुम्हारे लैंडर पे हैं, और लैंडर का क्या नाम है, विक्रम। फिर रोवर गया है, रोवर पे भी आपके दो पेलोड्स हैं और रोवर का नाम है तुम्हारा प्रज्ञान। तो रोवर पे कौन कौन से पेलोड्स हैं, एक है L I B S, LIBS, laser induced breakdown spectroscope, ठीक है। तो ये एक तरह से लेबोरेटरी है जो चेक मटेरियल प्रॉपर्टीज वगैरह को चेक करेंगे कि उसकी सॉइल में, चंद्रमा की में क्या-क्या मटेरियल प्रॉपर्टीज हैं। ऐसे ही ए पी एक्स एस है, अल्फा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर, ठीक है, ये प्रज्ञान रोवर में गए हैं। और ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस तरह की चीज़ें भी आजकल पूछी जाने लगी हैं एग्जाम्स में। और इससे पहले अगर इंडिया लैंड करता है मून पे तो ये चौथी कंट्री होगा। इससे पहले तीन कंट्रीज मून पर लैंड कर चुकी हैं, USA, Russia and China. India will be the fourth country, ठीक है। और चंद्रयान वन हमने लॉन्च किया था 2008 में, C eleven, P S L V C eleven से हमने इसको लॉन्च किया था 2008 में, अक्टूबर में। तो इससे पानी की डिस्कवरी हुई थी। पानी की डिस्कवरी ऐसे नहीं कि गया और इसने चेक कर लिया पानी है मून पे, नहीं। तो जब इसका हमारा चंद्रयान वन का मिशन था कि हमको जो है चक्कर लगवाने हैं, उसको क्या कहते हैं, प्रपल्सन मॉड्यूल को, और उसको जाके मून के सरफेस पर हिट करवा देना है। तो चंद्रयान वन हमारा हिट कर गया था सरफेस के मून पर, क्रैश करवाना था बेसिकली। तो जब वो क्रैश किया तो उससे हाइड्रोक्सिल आयन उड़े हवा में, और वो तुम्हारे नासा के किसी जो चक्कर मार रहा था ऑर्बिटर, उसने कैच कर लिए। तो पता चला कि पानी है मून के उस पर। तो ऐसे ही हमने मंगलयान लॉन्च किया जिसको चंद्रयान टू कहा गया 2019 में, जुलाई 2019 में। हमने इसको G S L V mark three mission one launch किया था, और चंद्रयान थ्री दो हज़ार तेईस जुलाई में किया है, L M V mark three mission four. Okay, ये चीज़ें ध्यान रखने की हैं।
अभी ये डच प्राइम मिनिस्टर जिसने भी रिज़ाइन किया, ये बहुत न्यूज़ में है, तो ये डच डच लिख देते हैं, बेसिकली नीदरलैंड्स का है ये, ओके। और इसका नाम है मार्क र्यूट, इसका नाम ध्यान रखने की ज़रूरत है बस, बहुत न्यूज़ में है। Mark Rutte was the Dutch prime minister. ये उन्हीं की वजह से हो रहा है कि रिफ्यूजी पॉलिसी, जो रिफ्यूजीज घुसे जा रहे हैं यूरोप में और दंगे कर रहे हैं, उसको रोकना है बेसिकली, ठीक है। देखो ऑनलाइन गेमिंग पे 28% जीएसटी लगा दी है। तो ऑनलाइन गेमिंग में एक ही चीज़, दो तरह की चीज़ें आती हैं। एक तो होते हैं बैटिंग ऐप्स, जिसमें जुआ खेला जाता है जनरली, जैसे कोई पासा फेंका कि छः आएगा तो पाँच सौ रुपये लगे हैं, ऐसे करके। ये तो गेम ऑफ चांस है बेसिकली, ठीक है। ऑनलाइन गेमिंग में जो जीएसटी लगी है, जो इंडिया में अलाउड है, they are game of skills. जैसे तुम अपनी स्किल्स का यूज़ करके टीम सेट कर लो कि कौन कौन सी प्लेयर तुम ले रहे हो, जैसे ड्रीम इलेवन है ना, तो उन गेम्स को अलाउ किया गया है और उन पर अट्ठाईस परसेंट जी एस टी है। और बैटिंग और ऑनलाइन गेमिंग ये तुमको पता होना चाहिए, it is a state subject, okay, state subject है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की लिस्ट में नहीं है। जोकोविच एंड अल्कराज फाइट करने वाले हैं विम्बलडन टाइटल के लिए, ये मैं बता चुका हूँ पहले ही, तो इसको ध्यान रखना। जैसे आम घरों में माएँ अपने बच्चों से बात करती हैं ना, क्योंकि बच्चे सुनते नहीं तो ऊँची आवाज़ में बात करनी पड़ती है। तो साइंटिस्ट ये खोज कर पाए हैं भाई कि जो डॉल्फिन्स हैं वो भी अपने बच्चों से हाई पिच वॉइस में बात करती हैं, ठीक है ना। तो इसको बेबी टॉक बोला गया है, ये यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसका थोड़ा ध्यान रखना, ओके। देखो द केरला स्टोरीज मूवी आई थी, जिसने किस तरह से जिहाद हो रहा है, किस तरह से लड़कियों को फंसाया जा रहा है, जो केरला में डेढ़ लाख लड़कियां गायब हुई थी ऐसे ही करके, पता ही नहीं है कहाँ चली गई वो डेढ़ लाख लड़कियां। तो इस सब चीज़ को उजागर करने के लिए केरला स्टोरीज सामने आई थी। तो अब अननोन केरला स्टोरीज करके जो प्रोपेगेंडा फैलाने वाले हैं, उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है। तो जैसे पहले ये स्टोरीज आई थी तो ये बताती थी कि किस तरह से आ, लोग धर्म परिवर्तन टाइप का कर रहे हैं, आतंकवादी बना रहे हैं, ठीक है। तो अब लोगों की आंखें खुल गई हैं इससे, तो फिर आंखों पे पर्दा डालने के लिए देश विरोधी ताकतें फिर से शुरू हो गई हैं। अब वो अननोन केरला स्टोरीज करके, जैसे ये ब्रिज का फोटो दे रखा है दरवाजे का, कहने देखो कितनी हारमोनी है, ये ब्रिज, ये जो है गेट पे हमने हिंदू मुसलमान का एक ही वो बोर्ड लगा रखा है। तो ऐसे करके ज्ञान देंगे, हिंदुओं को फिर से बेवकूफ़ बनाएंगे कि ये सोए रहें तो ज़्यादा अच्छा है करके, ठीक है ना। तो इस पर आने की ज़रूरत नहीं है।